तो आप लोगों को अपने स्क्रीन पर क्वेश्चन दिख गया होगा। तो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा एक मौर्य सम्राट बिंदुसार के लिए प्रयुक्त नाम नहीं है। तो देखिएगा, प्राचीन समय के जो राजा महाराजा होते थे उनके अलग अलग काफी सारे नाम होते थे। तो जो बिंदुसार था, जो कि अशोक का पिता था, चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा था, तो इसके भी काफी सारे नाम थे। तो नीचे चार नाम दिए हुए हैं, तो इनमें से कौन सा एक मौर्य सम्राट बिंदुसार के लिए प्रयुक्त नाम नहीं था, ये आपको बताना है। मतलब तीन जो है उसके नाम थे, एक नहीं है। तो देखते हैं इसको। तो देखिएगा, इसके पिता चंद्रगुप्त मौर्य, उसको भी जो है अलग अलग नाम से बुलाया गया था, जैसे कि स्ट्रेबो ने सेंड्रोकोटस बोला था, तो वैसे ही इसको आ, मतलब बिंदुसार को स्ट्रेबो जो था उसने क्या बोला, स्ट्रेबो ने इसको अलिट्रोकेड्स, अलिट्रोकेड्स, ये स्ट्रेबो बोलता है किसको, बिंदुसार को। तो ध्यान रखेंगे, ये भी पूछा जाता है किसने अलिट्रोकेड्स कहा है, तो ये बिंदुसार को स्ट्रेबो द्वारा अलिट्रोकेड्स बोला गया है। उसके बाद देखिएगा यूनानी, जो यूनानी लेखक थे ना बहुत सारे, तो उन्होंने अमित्रोचिड्स कहा है, अमित्रोचिड्स मिलता जुलता है ना दोनों, अलिट्रोकेड्स, अमित्रोचेड्स, अमित्रोचेड्स। इसका मतलब होता है अमित्रोचेड्स का संस्कृत में अमित्रघात, अमित्र घात, इसका संस्कृत में अगर हम अर्थ निकालें तो अमित्रोचेड्स का, तो यूनानी बोलते हैं अमित्रोचेड्स, स्ट्रेबो बोलता है अलिट्रोकेड्स। अब जो भद्रसार दिया है, श्रेणिक दिया है, वो सबको देख लेते हैं। ऑप्शन में दिया है ना भद्रसार, श्रेणिक, उसके बाद क्या है आपका एक दंडी सिंहसेन, तो ये किन किन लोगों ने बोला है। तो देखिएगा जो पुराण है, वायु पुराण, वायु पुराण, यहां पर वायु पुराण में इसको बोला गया है भद्रसार। क्या बोला गया है, भद्रसार। तो सीधा ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि वायु पुराण में बिंदुसार को क्या कहा गया है, भद्रसार कहा गया है। उसके बाद जो जैन धर्म ग्रंथ हैं, इसका जो पिता था वो जैन धर्म अपना लेता है अपने जीवन के अंतिम समय में, तो जैन ग्रंथ में इसको बोला गया है सिंहसेन, सिंहसेन। उसके बाद आजीवक, आजीवक संप्रदाय, जैसे बौद्ध संप्रदाय, उसके बाद जैन संप्रदाय, तो वैसे ही छठी शताब्दी ईसा पूर्व में आजीवक संप्रदाय की भी शुरू होती है। इसको शुरू करने का श्रेय जाता है मखलीपुत्र गोशाल को। तो आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था ये जो बिंदुसार है ना, ये आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। देखिएगा जो चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म का अनुयायी, बिंदुसार आजीवक संप्रदाय का अनुयायी, इसका बेटा अशोक वो बौद्ध संप्रदाय का अनुयायी, ये सब चीज भी पूछा जाता है। तो आजीवक संप्रदाय में इसको क्या बोला गया, एक दंडी, क्या बोला? एक दंडी। तो यहां पर देखिएगा आप लोग अपने क्वेश्चन में तो भद्रसार दिया हुआ है, सिंहसेन दिया हुआ है, एक दंडी दिया हुआ है। तो ये सब जो है बिंदुसार के नाम थे, मतलब बिंदुसार को इन नामों से संबोधित किया गया। ये पांच नाम मिलते हैं इसके, टोटल कितने? पांच नाम, ध्यान रखेंगे। तो अब भाई अब ये जो श्रेणिक है, कुणिक है, ये किसके लिए प्रयुक्त होते थे, ये भी तो जानना जरूरी है ना। ऐसे छोड़ेंगे तो आ, मतलब जानोगे तब तो कभी पूछा जा सकता है श्रेणिक किसको बोला जाता है। तो देखिएगा श्रेणिक ये बोला जाता था मगध के जो पहला राजवंश था ना, कौन सा था पहला राजवंश? हर्यक वंश। हर्यक वंश का संस्थापक था बिंबिसार। बिंबिसार और बिंदुसार में बड़ा कंफ्यूजन होता है। बिंबिसार, तो देखो बिंदुसार कैसे याद रखोगे? चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा था बिंदुसार, तो चंद्र बिंदु ऐसे याद रख सकते हो बिंदुसार को। और ये बिंबिसार हर्यक वंश का संस्थापक, इसको बोला गया श्रेणिक। बिंबिसार का बेटा था अजात शत्रु। देखो अजात शत्रु ने अपने पिता बिंबिसार की हत्या कर दी थी ना और सत्ता प्राप्त कर लिया था। तो अजात शत्रु चूंकि इसने अपने पिता की हत्या की थी इसीलिए इसको हम लोग बोलेंगे कुणिक। कुणिक मतलब जो मतलब जैसे कु लगा दिया जाता है ना, कुरूप या फिर कुबुद्धि, क्या बोलेंगे, कु लगा देंगे तो बेकार हो जाएगा उस टाइप से, तो कुणिक। तो ये अजात शत्रु, श्रेणिक, बिंबिसार, और बाकी इसको भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। एक बार देख लेते हैं। स्ट्रेबो ने बोला अलिट्रोकेड्स, यूनानियों ने बोला अमित्रोचेड्स, जिसका मतलब होता है मित्रघात। वायु पुराण में बोला गया है भद्रसार, जैन ग्रंथ में बोला गया है सिंहसेन, आजीवक संप्रदाय में बोला गया है एक दंडी, श्रेणिक था बिंबिसार, कुणिक था अजात शत्रु। तो आप लोगों का आंसर क्या हो जाएगा? ये श्रेणिक जो है इसका नाम नहीं है। क्या नहीं है वो आपको बताना था ना।